हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका आपके अपने channel Me&MyStudents में। आज हम बात करेंगे कक्षा 8 विषय हिंदी के modal paper नंबर 4। इससे पहले हमने modal paper नंबर 2 और modal paper नंबर 3 solve किया था और हम आज के वीडियो में हम modal paper 4 को देखेंगे, उसको पूरी तरह उसका अवलोकन करेंगे। और ये modal paper आपकी वार्षिक परीक्षा की तैयारी के लिए बहुत ही आवश्यक है, इसको आप जरूर देखें। तो चलो शुरू करते हैं। आपका जो एग्जाम होगा उसमें पूर्णांक हो गए 80 नंबर और अवधि होगी उसकी 2.5 घंटा। और आप पेपर देने से पहले जो सामान्य निर्देश दे रखे हैं वो अवश्य पढ़ें। सबसे पहले आपके 8 एमसी क्वेश्चन आएंगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न अबसदा वाले, तो इनको एक एक करके हम देखते हैं जो कि एक एक नंबर के होंगे। तो पहला प्रश्न है, लेखक ने पानी की कहानी दर्शाई है हवा के माध्यम से, बूंद के माध्यम से, सागर के माध्यम से, पहाड़ के माध्यम से। तो इसमें होगा बूंद के माध्यम से। 2, कहानी में सांप प्रतीक है भयंकरता का, कायरता का, डर का, परतंत्रता का। तो सांप प्रतीक है कायरता का। 3, चलते चलते एकाएक बस क्यों रुक गई? उसका इंजन खराब हो गया था, आगे रास्ता खराब था, डाकुओं ने बस को रुकवा लिया था, पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया था। तो इसका उत्तर था पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया था। चौथा है, दीवानों को क्या पछतावा है? भिखमंगे बनने का, स्वच्छंद प्यार लुटाने का, लोगों को मस्त न बना पाने का, कोई नहीं। तो इसमें होगा लोगों को मस्त न बना पाने का। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति को संदेशवाहक माना गया है ईश्वर का, पृथ्वी का, आकाश का, पक्षी और बादल का। तो इसमें होगा प्रकृति को संदेशवाहक ईश्वर का माना गया है। छठा है, माता यशोदा ने किस में डूबकर बाल कृष्ण को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द में अ उपसर्ग नहीं लगा है? तो अकथ, अभेद, अचूक, अनुज। तो इसमें अनुज में नहीं लगा है। तो अकथ में अ उपसर्ग है, कथ मूल शब्द है। इसमें अभेद में भेद मूल शब्द है, अ उपसर्ग है। अचूक में अ उपसर्ग है, चूक मूल शब्द है। अनुज में जय प्रत्यय लगा हुआ है, अनु मूल शब्द है। अनु का अर्थ है पीछे, जय का अर्थ होता है जन्म लेना। तो जो पीछे जन्म लेता है या बाद में जन्म लेता है वो अनुज होता है। और अग्रज एक शब्द होता है अग्रज, अग्रज में अग्र मूल शब्द होता है, जय प्रत्यय होता है, जय का अर्थ जन्म लेना। तो जो अग्र यानी आगे पहले जन्म लेता है उसको अग्रज कहते हैं। इस तरह से इसमें अ उपसर्ग अनुज में नहीं लगा हुआ। आठवां प्रश्न है, बेटी पिताजी के साथ थी, रिक्त स्थान में शब्द आएगा। जाने वाली थी, जाने वाले थे, जाऊंगी, जाऊं, तो इसमें होगा जाने वाली थी। बेटी पिताजी के साथ जाने वाली थी। वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के बाद में अति लघु उत्तरात्मक नौ से चौदह। नौवां प्रश्न है, बदलू के व्यथित होने का क्या कारण था? तो बदलू के व्यथित होने का कारण मशीनीकरण द्वारा उसका काम बंद हो जाना ही था। मशीनीकरण के कारण उसका जो लाख का धंधा था, लाख की चूड़ियां बनाता था, वो धंधा उसका बंद हो गया था और सारे कांच की चूड़ियां पहनने लग गए थे। कान लाख की चूड़ियां पहनना कोई पसंद नहीं कर रहा था, इसलिए बदलू व्यथित होने लगा। अगला प्रश्न है, बूंद ने अपने पुरखे किन्हें बताया है? बूंद ने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अपने पुरखे बताया, क्योंकि बूंद क्या है? पानी, और पानी क्या बनता है? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से ही बनता है, इसलिए बूंद ने अपने पुरखे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को बताया। ग्यारह, सुदामा अपने गांव वालों से किसके संबंध में पूछते रहते हैं? तो सुदामा अपने गांव वालों से अपनी जो टूटी फूटी झोंपड़ी के संबंध में पूछ रहे थे। सुदामा जब श्री कृष्ण से मिलने द्वारिका जाते हैं तो वो उसमें झोंपड़ी छोड़कर जाते हैं, लेकिन द्वारिका श्री कृष्ण की कृपा से उसकी झोंपड़ी है वो महल में बदल जाती है और जब वापस सुदामा आते हैं तो उन्हें वो झोंपड़ी दिखाई नहीं देती, वहां तो चारों तरफ महल ही महल बने हुए थे। तो सुदामा गांव वालों से अपनी झोंपड़ी के संबंध में पूछ रहे थे। बारह है, प्रकृति के माध्यम से मनुष्य को क्या संदेश दिया गया है? तो प्रकृति के माध्यम से यह संदेश दिया गया है कि मनुष्य को भी प्रकृति की तरह ही भेदभाव को त्याग कर और समान भाव से ही रहना चाहिए, भेदभाव त्याग कर ही रहना चाहिए। फिर प्रश्न नंबर तेरह, निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ बताकर वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो दो मुहावरे दिए गए हैं, उनके अर्थ बताने हैं और वाक्य में प्रयोग किए जाएंगे, वाक्य में प्रयोग करना है। तो दो प्रश्न है, एक एक नंबर का और अर्थ का भी आधा और वाक्य प्रयोग का भी आधा। तो पहला मुहावरा है दुम दबाकर भागना, इसका अर्थ होगा डरकर भागना। तो वाक्य में प्रयोग करेंगे कि पुलिस को देखते ही चोर दुम दबाकर भाग गई। फिर है दबकर पानी होना, तो इसका अर्थ होगा अस्तित्व नष्ट होना और इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे बर्फ है वो धीरे धीरे दबकर पानी हो गई। प्रश्न नंबर चौदह, अशुभ का विलोम शब्द शुभ है। निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। अनुराग, अनुराग का विलोम शब्द होगा विराग। आकाश, आकाश का विलोम शब्द होगा पाताल। पंद्रहवां प्रश्न, फिर अति लघुत्तरात्मक प्रश्न के बाद में लघुत्तरात्मक प्रश्न पंद्रह से बाईस, जो कि प्रत्येक चार चार नंबर के हैं। तो पंद्रहवां प्रश्न है, लोक चित्त में अच्छाई के प्रति अच्छी भावना कैसे जागृत की जा सकती है? तो इसका अर्थ होगा कि स्वार्थ की जो बुरी आदत है उसको त्याग कर दूसरों के हित करके, दूसरों की भलाई करके और मुसीबत में किसी के काम आकर अपनी अच्छी भावनाएं जागृत की जा सकती है। दूसरों की भलाई करके, दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करके और मुसीबत में सबके काम आकर हम अपनी अच्छी भावना को जागृत कर सकते हैं। सोलह प्रश्न है, बाज जिंदगी भर आकाश में ही उड़ता रहा, फिर घायल होने के बाद भी वह उड़ना क्यों चाहता था?
तो बाद जिंदगी भर आकाश में ही उड़ता रहा, फिर घायल होने के बाद वह इसलिए उड़ना चाहता था क्योंकि वह साहसी था और वह जिंदगी से हार नहीं मान रहा था और उसने अपनी पूरा जीवन आसमान में ही बिताया था, तो उसे आसमान से अत्यंत प्रेम था, अत्यंत लगाव था, इसलिए वह मरते वक्त भी आसमान में ही उड़ना चाहता था। प्रश्न नंबर सत्रह, चौराहे को पार करते समय क्या सावधानी रखनी चाहिए? चौराहा यानी जहाँ चार रास्ते हो, तो चार रास्ते होते हैं तो उस तरफ क्या होता है कि चारों तरफ से ही साधन आते हैं, चारों तरफ से यातायात के साधन आते रहते हैं, तो हमें वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सावधानी रखनी चाहिए। तो क्या क्या रखनी चाहिए कि चौराहे को पार करते समय हमेशा ही जेब्रा क्रॉसिंग होती है सड़क पर, उसी का प्रयोग करते हुए हमें सड़क पार करनी चाहिए। और चौराहे पर जब लाल बत्ती हो और गाड़ियां रुकी हुई हो तभी उसे पार करना चाहिए और हमेशा दाएं और बाएं देखकर ही सावधानी पूर्वक सड़क पार करनी चाहिए। अधिक भीड़ वाले स्थान पर पूरी सावधानी रखनी चाहिए। और चौराहे पर भागकर, अगर कोई थोड़ी गाड़ी थोड़ी धीरे हुई है तो हम सो, हम सोचते हैं कि चलो भागकर सड़क पार कर लें, तो भागकर कभी भी सड़क पार करनी नहीं चाहिए। तो इस तरह से कुछ बातें हैं वो ध्यान में रखनी चाहिए। तो अठारहवां प्रश्न है, स्वच्छता के लिए विद्यार्थी के रूप में आप क्या प्रयास करेंगे? स्वच्छता के लिए विद्यार्थी के रूप में हम एक तो सबसे पहले हम अपने विद्यालय की साफ सफाई रखेंगे, अपने विद्यालय के पूरे मैदान को, समस्त क्लासों को और अपनी कक्षा को साफ स्वच्छ रखेंगे, इधर उधर कचरा नहीं फैलाएंगे और विद्यालय को स्वच्छ और स्वस्थ बनाए रखने में अपना भरपूर सहयोग करेंगे और लोगों को भी प्रेरित करेंगे कि वह गीले और सूखे कचरे को अलग अलग करके ढक्कनदार कचरा पात्र में रखें और जो कचरा लेने वाला जो वाहन आता है उसमें ही डालें और विद्यालय के बाहर जो जगह है उसको भी हम साफ रखने में मदद करेंगे और अपने विद्यालय को हमेशा ही स्वच्छ रखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न है उन्नीस, निम्नलिखित विशेषण शब्दों का प्रयोग करते हुए वाक्य का निर्माण कीजिए। तो पहला शब्द है सुगंधित। तो सुगंधित शब्द का प्रयोग करते हुए हमें वाक्य का निर्माण करना है। तो गुलाब के फूल सुगंधित होते हैं, फूल हमेशा सुगंधित होते हैं। अभिमानी कि सैनिक अभिमानी होते हैं। अभिमानी यानी इसका करेंगे कि हमें अभिमानी होना चाहिए। स्वस्थ कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है, हमें स्वस्थ रहने का प्रयास करना चाहिए। स्वस्थ शरीर ही अच्छा होता है। उत्तरी, इसका हम वाक्य हम करेंगे कि हमारा विद्यालय उत्तरी दिशा में है।
और उत्तरी दिशा से क्या है? उत्तरी दिशा से ठंडी हवाएं चल रही है। मेरा विद्यालय गांव के उत्तरी तरफ है। इस तरह से हमें जो भी शब्द दिया होगा उसको ध्यान में रखते हुए वाक्य का निर्माण करना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। आए बनकर उल्लास अभी, आंसू बनकर बह चले अभी, सब कहते ही रह गए अरे तुम कैसे आए कहाँ चले। तो इसकी सप्रसंग व्याख्या करनी है तो पहले हम प्रसंग देख लेते हैं। तो यह प्रसंग में लिखेंगे कि यह पद्यांश भगवती चरण वर्मा द्वारा रचित दीवानों की हस्ती शीर्षक कविता से लिया गया है। कवि यहाँ बताना चाहता है कि दीवाने वीरों की कोई निश्चित राह नहीं होती, चाहे सुख हो या दुख, वो सभी को समान भाव से ही देखते हैं। ये अपने प्रसंग में लिखना है। फिर है व्याख्या। तो कवि यहाँ कहता है कि आज़ादी की राह पर बढ़ने वालों के लिए कोई निश्चित रास्ता नहीं बना हुआ। कवि कहता है कि वीर, जो वीर पुरुष होते हैं, वे संसार के लोगों से मिलते हैं तो कुछ अपनी कहते हैं और कुछ दूसरों की सुनकर हंस लेते हैं। आए बनकर उल्लास सभी जब आते हैं तो सभी से हंस मिलकर बात कर लेते हैं, सभी को खुशियों से भर देते हैं। और जब जाते हैं तो आंसू बनकर बह चले, सभी को दुखी कर जाते हैं, क्योंकि कोई नहीं चाहता है कि ये जाए। साथ ही जी भरकर सुख दुख के अनुभवों को सहते हैं। सब कहते ही रह गए अरे, और तो वो ज़्यादा दिन वहाँ नहीं रहते हैं, तो जाते हैं तो सभी ये कहते हैं अरे तुम कैसे आए, कहाँ चले, अभी तो आए थे कहाँ चले। लेकिन चाहे उनके सामने सुख हो या दुख हो, सभी को वे समान भाव से देखते हैं, अर्थात सुख और दुख दोनों को समान मानते हैं। इस तरह से इसकी व्याख्या करनी है। अगला प्रश्न है इक्कीस, निम्नलिखित शब्दों को उनके सामने दिए शब्दों में से उचित अर्थ का चयन कर मिलान कीजिए। तो ये हमारे जो पाठ के शब्दार्थ है उससे संबंधित प्रश्न है। तो शब्दों के अर्थ के सामने हमें मिलान करना है। तो उल्लास, उल्लास का अर्थ होगा प्रसन्नता, बांचते, बांचते का अर्थ होगा पढ़ते, सदियों, सदियों से अर्थ है युगों, बेरी दुश्मन, उपानय, उपानय का होगा जूते, सिंके छिंका। इस तरह से इनके शब्दों के अर्थ का मिलान करना है। दिए गए कोष्टक में से उचित शब्दों का चयन कर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो ये छह प्रश्न है और छह नंबर के। तो खोली किवार बैठी मंदिर में, चोरी की बान में हो जू प्रीने, मनुआ तो दहू दिसी फिरे, मनुआ तो दहू दिसी फिरे, थामने को बैठा है हाथ एक, दूसरे देश में वर्षा बनकर गिरता है, दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है, मस्ती का आलम साथ चला। प्रश्न नंबर तेईस, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो एक गद्यांश दिया होगा और इसमें से चार प्रश्न पूछेंगे जो कि आठ नंबर के हैं, प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का है। तो उसके हम तो उस गद्यांश को आप ध्यानपूर्वक पढ़ोगे और फिर जो नीचे प्रश्न दिए रखे हैं उसको उनके उत्तर इस गद्यांश में से देखकर लिखोगे। तो पहले हम गद्यांश पढ़ लेते हैं। साइकिल प्रशिक्षण से महिलाओं के अंदर आत्मसम्मान की भावना पैदा हुई, यह बहुत महत्वपूर्ण है। फातिमा का कहना है, बेशक यह मामला केवल आर्थिक नहीं है। फातिमा ने यह बात इस तरह कही जिससे मुझे लगा कि मैं कितनी मूर्खतापूर्ण ढंग से सोच रहा था। उसने आगे कहा, साइकिल चलाने से मेरी कौन सी कमाई होती है, मैं तो पैसे ही गंवाती हूँ। मेरे पास इतने पैसे नहीं कि मैं साइकिल खरीद सकूँ, लेकिन हर शाम में किराए पर साइकिल लेती हूँ ताकि मैं आज़ादी और खुशहाली का अनुभव कर सकूँ। पुडुकोट्टई पहुँचने से पहले मैंने इस विनम्र सवारी के बारे में कभी इस तरह सोचा ही नहीं था। तो हमने गद्यांश पढ़ लिया है, अब इसके प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, साइकिल प्रशिक्षण से महिलाओं की मानसिकता में क्या परिवर्तन आया? तो साइकिल प्रशिक्षण से पुडुकोट्टई की महिलाएं हैं, उनकी मानसिकता में आत्मसम्मान की भावना उत्पन्न हुई और उनका जो आर्थिक स्तर है वो भी सुधरा। फातिमा साइकिल चलाकर क्या अनुभव करती? फातिमा किराए पर साइकिल लेकर चलाती थी, उससे वह आज़ादी और खुशहाली का अनुभव करती थी। उसके अनुसार कि साइकिल चलाने से उसकी कोई कमाई नहीं होती थी, वो तो उल्टे के पैसे ही कमाती थी, लेकिन साइकिल चलाने में उसको जो आज़ादी का अनुभव होता था और जो खुशहाली उसे मिलती थी वो बहुत ही रोचक थी। लेखक ने कभी भी क्या नहीं सोचा था? लेखक ने कभी भी यह नहीं सोचा था कि साइकिल जैसी साधारण सवारी भी ग्रामीण महिलाओं के जीवन में इतना बदलाव ला सकती है और उनके लिए आज़ादी का प्रतीक बन सकती है। ये लेखक ने कभी नहीं सोचा। गया है, नीचे लिखे शब्दों के विलोम शब्द गद्यांश में से ढूंढ कर लिखिए। कठोर, कठोर का विलोम शब्द विनम्र। बदहाली, बदहाली का विलोम शब्द खुशहाली। तो इस तरह से आपको चार प्रश्न आएंगे, चार प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। प्रश्न नंबर चौबीस, आप झांसी निवासी राहुल हैं। अपने विद्यालय के प्रधानाध्यापक प्रधानाचार्य महोदय को भाई की शादी के कार्यक्रम की जानकारी देते हुए उसमें सम्मिलित होने हेतु तीन दिन के अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र लिखिए अथवा स्वच्छता के संबंध में दो विद्यार्थियों के मध्य संवाद लिखिए। राम, हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा किसका महत्व है? अनिल, हमारे जीवन में स्वच्छता का ज़्यादा महत्व है। तो इसमें से आपको दो चॉइस है, या तो आप प्रार्थना पत्र लिखिए या इस संवाद को आगे बढ़ाइए। तो हम पहले प्रार्थना पत्र की बात कर लेते हैं। इसमें देखो ऐसा अगर आपके पास प्रश्न आए तो आप झांसी निवासी राहुल है तो आपको प्रार्थना पत्र लिखते हुए उसमें अपना नाम नहीं लिखना है, इसमें राहुल का नाम लिखना है। नीचे आप नाम लिखोगे प्रार्थी, तो वहाँ पे राहुल नाम लिखोगे और अपने विद्यालय में नीचे गांव का नाम लिखोगे झांसी। अपने विद्यालय के प्रधानाध्यापक, प्रधानाचार्य। तो इसमें देखो ये बात बहुत महत्वपूर्ण है, अगर आपकी स्कूल विद्यालय, अगर आप विद्यालय का नाम राजकीय उच्च प्राथमिक लिखते हो तो वहाँ पर प्रधानाध्यापक आएगा। और अगर आप विद्यालय राजकीय उच्च माध्यमिक जो बारहवीं तक होती है, उच्च प्राथमिक होती है वो आठवीं तक होती है, तो उच्च प्राथमिक में प्रधानाध्यापक आएगा और उच्च माध्यमिक में प्रधानाचार्य महोदय आएगा। इस बात का आप ध्यान रखिए। तो इसमें आपको सबसे पहले सेवा में श्रीमान, अब जैसे प्रधानाध्यापक लिख रहे हो तो श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, और प्रधानाचार्य लिख रहे हो तो श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय। नीचे लिखोगे राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय। अगर प्रधानाध्यापक लिखा है तो या तो उच्च प्राथमिक लिखोगे या सिर्फ माध्यमिक लिखोगे, और प्रधानाचार्य लिखा है तो राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय, नीचे झांसी। फिर विषय लिखोगे कि अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र, नीचे महोदय कि महोदय के बाद नीचे लिखोगे नम्र निवेदन है कि मेरे बड़े भाई की शादी जयपुर तय हुई है और बारात है वो बस द्वारा, एक तारीख लिखनी है आपको, जो भी अपने मन में सोच लेना, बस द्वारा जयपुर जाएगी और मैं अपने बड़े भाई के शुभ विवाह में सम्मिलित होना चाहता हूँ, इस कारण मैं तीन दिन तक विद्यालय में उपस्थित नहीं हो सकता, अतः आप मुझे तीन दिन का अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। और तीन दिन जो भी है उसकी दिनांक भी जरूर लिखनी है। नीचे आप लिखोगे प्रार्थी, प्रार्थी लिख के अपना नाम राहुल लिखोगे। तो जो भी आपके प्रश्न में जो भी अगर जगह का नाम दिया हुआ है और व्यक्ति विशेष का नाम दिया गया है, और अगर विद्यालय का नाम भी अगर इसमें नहीं दिया गया है, विद्यालय का भी नाम दिया गया है, तो आपको उसी विद्यालय का नाम लिखना है। इस बातों का आप ध्यान रखोगे। और संवाद है, इसमें दो विद्यार्थी आपस में बातें कर रहे हैं, तो संवाद पे लिखोगे दो दो दे रखे हैं आपको कि हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा किसका महत्व है। अनिल कहता है हमारे जीवन में स्वच्छता का ज़्यादा महत्व है। तो फिर राम है जैसे हमारे देश में इतनी ज़्यादा गंदगी क्यों है। तो इस तरह से अपनी कल्पना शक्ति का प्रयोग करते हुए आपको इस संवाद को, उनकी बातों को आगे बढ़ाना है। तो इसमें आपको विकल्प है, दोनों में से कोई भी एक करना है आपको। अगला और अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। ये आएगा आठ नंबर का। तो आपको निबंध तैयार करके जाने हैं। जैसे इसमें है हमारे विद्यालय का वार्षिकोत्सव, दूरदर्शन से लाभ हानियाँ, राष्ट्रीय पर्व गणतंत्र दिवस, कंप्यूटर शिक्षा, चारों ही महत्वपूर्ण हैं। तो विद्यालय का वार्षिकोत्सव मनाया ही जाता है, वो हमारे सामने की बात है। तो निबंध को पॉइंट के अनुसार लिखो तो बहुत अच्छा है।
तो पॉइंट में पहले प्रस्तावना आ जाएगी, तो विद्यालय के वार्षिकोत्सव के बारे में, उत्सव के बारे में, अनेक उत्सवों के बारे में आपको लिखना है। फिर कैसे मनाया जाता है, कब मनाया जाता है और किस कारण मनाया जाता है, इस तरह से आप पॉइंट बना बना के लिखोगे। और लास्ट में उपसंहार। इस तरह से आपको चारों में से एक निबंध लिखना है। कंप्यूटर शिक्षा भी लिख सकते हो, ये भी अच्छा महत्वपूर्ण है। इस तरह से आपको निबंध लिखना है। तो आज हमने कक्षा आठ के विषय हिंदी के modal paper 4 को हल किया है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये modal paper आपकी वार्षिक परीक्षा की तैयारी के लिए बहुत ही सहायक होगा और आपको शुभकामना देते हुए कि आपका हिंदी का पेपर है वो बहुत ही अच्छा जाए और सभी आपके लिए सरल रहे और अपनी तैयारी जारी रखिए। और हार्दिक शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद।